गुड गुड आफ्टरनून बच्चों, गुड आफ्टरनून। आज जो है वो मैं आपसे कैसे कम्युनिकेट करूं तो ये समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए मैं आज आपके सामने आया हूं कुछ क्वेश्चंस लेके। और पहला क्वेश्चन, एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुके हैं तो बच्चों का ये कहना पड़ रहा है आप लोगों का कि सर हमें और रिवीजन वीडियो चाहिए, और जो कि मेरे लिए बहुत मुश्किल है, पर फिर भी कुछ बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे हैं। प्रॉब्लम क्या है, रिक्वेस्ट में भी मैं परेशान हूँ। चलो मैं आपके लिए कुछ करूँ, पर करूँ तो कैसे करूँ। कोई बोल रहा है सिक्योरिटी वैल्यूएशन चाहिए, कोई बोल रहा है मर्जर एंड एक्विजिशन, किसी का ये कहना sir mutual fund. Revision video मैं पक्का डालने के लिए तैयार हूँ, शर्त एक ही है, जो मैं मैं मुझे पता कैसे लग गया कि, कि मुझे कौन सा करना। तो प्लीज़ ये वीडियो जो देख रहा है कमेंट्स में लिखेंगे ये टॉपिक है जिसका हम रिवीजन कर सकते हैं। सिक्योरिटी वैल्यूएशन जिसमें बॉन्ड वैल्यूएशन और इक्विटी वैल्यूएशन दोनों होगा। कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में क्या होगा, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन ओल्ड सिलेबस में मर्जर का हिस्सा होता है, न्यू सिलेबस में मर्जर अलग है, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन अलग है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ वैल्यूएशन ऑफ फर्म निकालेंगे, फ्री कैश फ्लो अप्रोच वो यहाँ कवर होगा। मर्जर एंड एक्विजिशन कुछ है नहीं, स्वैप रेशियो वगैरह निकाल कर सामने वाली फर्म को एक्वायर करे नहीं करे, तो इन दो ये दोनों एक साथ नहीं कर सकते। कोई भी एक रिवीजन में अब डालने के लिए तैयार हूँ और टाइम बचा ही नहीं है बेटे। मैं सीधे अल्टरनेटिव है म्यूचुअल फंड, अल्टरनेटिव है इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो पहला काम है, आप आज मुझे फीडबैक दोगे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताओगे कि कौन सा चाहिए वीडियो, और जिसमें वही है अब वोटिंग ही बचा हुआ है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो टॉपिक की डिमांड होगी वो टॉपिक में रिवीजन वीडियो पक्का डालने वाला हूँ आने वाले कुछ दिनों में। कल बताऊंगा कि कल कल भी आखिर एक्चुअली मैं आपसे बात कैसे करूँ, यही एक सहारा है, वीडियो ही अपलोड करना पड़ेगा। तो आज जो कमेंट्स में आएगा उस हिसाब से कल मैं आपको डेट बताऊंगा और चैप्टर बताऊंगा कि कौन सा चैप्टर का मैं रिवीजन आपको देने वाला हूं। दूसरा, मुझे फीडबैक भी एक बार दे दीजिए, क्योंकि कुछ बच्चों का ये कहना पड़ रहा है कि सर रिवीजन थोड़ा फास्ट हो रहा है, कुछ लोगों का ये कहना है सर रिवीजन बहुत स्लो है, आप कॉन्सेप्ट, तो ये आप मुझे बताइएगा कि मुझे क्या करना। Thank you. तो कल मिलते हैं। मैं प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप ज़्यादा से ज़्यादा जो भी आपको जो भी समझ में आता मुझे बताइएगा। कल मैं अनाउंसमेंट कर दूंगा कि मैं कौन सा वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। बाय।